हेलो फ्रेंड्स, आपके लिए शेयर कर रही हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। दोस्तों GSTR9 में हो रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स जिनके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो अब बात करेंगे GSTR9 की। GSTR9 के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चेंज हो रहा है वो हो रहा है हमारी टेबल एट ए को लेकर के। Providing details of invoices considered for computation in table eight A of GSTR9। तो table eight A of GSTR9 हम पहले देख लेते हैं। Table eight A of GSTR9 हमारी किस चीज़ की बात करती है जिसके अंदर हो रहे हैं चेंजेस। तो अदर आईटीसी रिलेटेड इंफॉर्मेशन, हमारी टेबल एट ए बात करती है other ITC related information. ITC as per GSTR two A. तो GSTR two A में जितना हमारा आईटीसी दिख रहा है वो हमें यहाँ पे शो करता है टेबल एट ए के अंदर। तो टेबल एट ए का जो ये आईटीसी है अब हमें इसका ब्रेकअप दिया जाएगा, यानी कि अब जो है हमें इसकी एक्स्ट्रा डिटेल्स देखने को मिलेंगी, इसका ब्रेकअप हमें बताया जाएगा ताकि हमारी कोई भी कन्फ्यूजन्स है वो क्लियर हो सके। तो टेबल एट ए में हो रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चेंज, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, providing details of invoices considered for computation in table A. तो अब हमें डिटेल्स दी जाएगी इनवॉइसेस की जिनसे हमारी एट ए को कंप्यूट किया गया है। सेकेंड जो इम्पोर्टेंट चेंज हो रहा है वो हो रहा है रिकन्सिलिएशन एंड मैचिंग को लेकर के। Matching tool for comparison of system drafted purchase register and own purchase register. तो एक मैचिंग टूल जो है अब आपको अवेलेबल कराया जाएगा जिसमें आप मैच कर पाएंगे अपने परचेज रजिस्टर का डाटा। किससे मैच कर पाएंगे? सिस्टम जन ड्राफ्टेड परचेज रजिस्टर, एक सिस्टम का जो, अ, परचेज रजिस्टर है उससे। वो परचेज रजिस्टर कहाँ से बनेगा? जो आपने रिटर्न फाइल करी है उनके बेसिस पर आपका परचेज रजिस्टर जो है वहाँ पे ड्राफ्ट होगा, उससे आप अपने परचेज रजिस्टर को मैच कर पाएंगे। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट है, facility to create vendor master and HSN masters on tax payer dashboard. तो टैक्स पेयर के डैशबोर्ड पर अब एक वेंडर मास्टर और एचएसएन मास्टर की फैसिलिटी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। अभी तक ऐसी कोई फैसिलिटी नहीं है GST के अंदर, तो ये फैसिलिटी आपके लिए लाई जाएगी, क्योंकि अभी तक अगर आपको एचएसएन या वेंडर कोई भी डिटेल आपको डालनी होती है तो वो उसका एक, अब एक मास्टर क्रिएट हो जाएगा। Communication of channel between buyer and supplier for missing invoices. तो कोई भी मिसिंग इनवॉइसेस को लेकर के मान लीजिए कुछ इनवॉइसेस आपका सप्लायर नहीं डालता है तो आपको फॉलोअप उससे करना होता है, तो वो कम्युनिकेशन चैनल जो है अब एक बनाया जाएगा जहाँ पे मिसिंग इनवॉइसेस के रिगार्डिंग आप जो है, अ, फॉलोअप कर सके, एक चैनल बना दिया जाएगा बायर एंड सप्लायर के बीच में। तो ये है जो इम्पोर्टेंट चेंजेस GST के अंदर होने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा, अ, हेल्पफुल साबित होंगे। इसी के साथ साथ जो इन्होंने एक टेबल भी प्रोवाइड कराई है वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ कि क्या है एक्सपेक्टेड टाइम, ये चीज़ें कब तक जो है आ सकती हैं।
GSTR-1 की जो क्रेडिट नोट डीलिंकिंग टेबल है वो आपको अवेलेबल कराई जा सकती है थर्टीन अगस्त तक। अभी मैंने आपके साथ GSTR9 के जो चेंजेस डिस्कस किए हैं, गेट GSTR9 8A details, वो 28 जुलाई बताई जा रही है इसकी प्रोडक्शन डेट, तो होपफुली ये जो है अवेलेबल हो जाएगी। तो इसी तरह से GSTR 2A के जो चेंजेस हैं, जो भी हमने बात की, inclusion of GSTR 1 filing date, अपनी प्रीवियस वीडियोस में मैंने आपके साथ GSTR 2A और GSTR 3B में होने वाले इंपॉर्टेंट चेंजेस के बारे में बात की है। तो GSTR 2A में आप देख पाएंगे, GSTR 2A में inclusion of GSTR 1 filing date, GSTR 3B filing status, GSTR 1 filing period, invoice amendment flag and type of changes. जो GSTR 2A में मैंने आपसे चेंजेस की बात करी थी कि GSTR 2A में अब आपको अपने सप्लायर का 3B filing status, GSTR 1 filing status, अगर आपने जी आपके सप्लायर ने अपनी GSTR 2A में कुछ अमेंडमेंट की है तो वो अब अमेंडमेंट फ्लैग जो है आपको शो होगा, जिसमें आप देख पाएंगे कि कौन सी अमेंडमेंट आपके सप्लायर ने उस इनवॉइस के अंदर करी है। तो ये सब भी अवेलेबल आपको कब होंगी उसके लिए यहाँ पे टू बी अनाउंस्ड लिखा हुआ है, अभी तक ये अनाउंस नहीं हुआ है। तो इस तरीके से ये टेबल है जहाँ पे आप देख पाएंगे कब तक कि ये जो चेंजेस हैं ये इनकॉर्पोरेट हो जाएंगे GST पोर्टल पर, और जैसे ही ये चेंजेस इम्प्लीमेंट होंगे हम आपके साथ डिटेल में वो डिस्कस करेंगे। तो ये थी काफ़ी important information. Thank you for watching.